मश्कार बच्यों प्रेम विध्या मंदेर हिंदे हाइ स्कूल से में लिला में कक्षा छे पाट बारा जासी की रानी की समाधी की सुबदर्क मरी चोहान द्वारा रची थे इनका जन सन 1904 में हुआ और इनकी म्रद्यू सन 1948 में हुआ सुबतरक मरी चोहान का जन इलावाजिले के निहालपुर घाव में हुआ था उनकी कावी साधना में पुतक्रिष्ट, देश्प्रेम, अपुरु साहा तथा आत्मुत सर्ग की प्रबल कामना त्रश्टि गोचर होती है 12 सरकार ने उनका डाक्ट के जारी करके उनने सम्माने किया है हिंदी कावी जगत में सुबतरक मरी अकेली ऐसी कवीत्री है जिनोंने अपने कंट से लाखो भारती युवग यूत्यों को युग-युग की अकर्मन युदासी को त्याग स्वतंत्रा संग्रा में अपने आपको समर्बित कर देने के लिए प्रेरित किया उनकी प्रमुक्रित्यों में कूल अउत्री धारा कावे संक्लने, सीधे साधे चित्र, बिख्रे मोती, उन्मादिनी कहानी संक्लने, तथा गोरव ब्रंत के रुप में जासी किरानी प्रशिद्ध है जासी किरानी लक्षिंबाई बारत के प्रथम स्वतता संग्राम की अमल सेनानी रही है, कावेत्री ने उन्हीं की समादी पर अपने स्ने और श्रद्धा के पुश परपित किये है उनकी ये समादी हमारे स्वादिन्ता संगर्श का प्रेरक बलबनी और समादी में चिपी उनकी राख की धेरी में बारत की आज़ादी की जिनगारी को देखा है तो इस तरह सुबदरक मरी चोहान जासी किरानी के बारे में उनकी समादी के बारे में बता रही है इस समाधी में चिपी हुई है एक राख की धेरी जलक जिसने स्वतंतता की दिव्यारती फेरी सुवद्रक मरिचवान कहती है कि जासिकी रानिक की समादी में एक राख की डेरी छिपी है जो जलक जिसने हमारे लिए स्वतंतता की एक दिव्या आर्थी के रूप में हमको सजो के रखा है यह समादी यह लगू समादी है जासी की रानी की अंतिम लिला इस्तली यही है लक्ष्मी मर्दानी की तो कवेत्री कहते है की समादी यह भली एक छोटी समादी है और यह जासी की रानी की समादी है लेकिन इनकी अंतिम जो इस तल था वो यही है ये मर्दों की तरह लड़ी है इसलिए इनको मर्दा ने कहा गया है यहीं कही पर बिखर गई वा बगन विजय माला सी उसके पुल्या संचीते है यस्मिती शाला सी तो यहां लड़ते लड़ते यहीं पर इनकी शव बिखर गया और उनकी एक जो विजय माला थी उनके वो यहीं बिखर गई उनके फूल्यानि उनकी अस्तिया या संचीते और एक स्मिती इनकी यहां समाधी के रूप में बनी हुई है सहे वार पर वार अंत तक लड़ी वीर बाला सी आहुती से गेचडी चीता पर चमकुठी ज्वाला सी वो अंग्रेजों से लड़ते-लड़ते बहुत वार सहे अनेक बार उन्होंने अपनी पाउं पे, हाथ पे, कंदे पे बहुत वार सहे और अंतिम समय तक वो लड़ती रही और अंत में वो एक आहूती यानि जैसे अपने हवन कराते और आहूती देते उसी तरह वो भी एक चिता पर चट गई लेकिन उनकी वो ज्वाला एक हमारी स्वतंतरता के लिए एक आर्तिक के रूप में, एक दीब के रूप में उज्वल हो उठी बढ़ जाता है मानवीर का रण में बली होने से, मुल्यवती होती सोने से, भस महता सोने से शहित जब कोई मरते लेकिन वो युद्ध में, युद्ध करते हुए रण में मर जाता है तो उसका मान और अधिक बढ़ जाता है और उनके मरने पर उनका मान बढ़ जाने पर उनकी जब अस्ति होती है और उनकी बस मोती है वो सोने से भी अधीग ज़्यादा मुल्लेवान मानी जाती है आज इतना ही बाकी का हम बात में समझाएंगे थेंक्यू